अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस YouTube channel JK students guider में। तो जेके बोस की तरफ से एक बिग अपडेट आया हुआ है। जितने भी स्टूडेंट्स ने टेंथ एंड अलेवंथ क्लास का एग्ज़ाम पास किया है बाइनवल प्राइवेट एग्ज़ाम 2024 में, तो एग्ज़ाम फॉर्म सबमिशन डेट जो है वो अनाउंस हो चुका है। जैसा कि मैंने आप सभी स्टूडेंट्स को बोला था, आपके लिए अलग से जो है वो डेट आ जाएगी। एंड यहाँ पर एक कन्फ्यूजन स्टूडेंट्स को होगा, हमारा जो एग्ज़ाम है वो रेगुलर वालों के साथ होगा या नहीं, सब कुछ डिटेल में जानने के लिए ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखो। एग्ज़ाम फॉर्म के लिए फ़ी क्या रहने वाला है, लास्ट डेट क्या कुछ रहने वाला है, सब कुछ अच्छे तरीके से डिटेल में समझा दूंगा, वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। अगर आप इस चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हो, चैनल सब्सक्राइब करके रखो बाकी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए। जो भी आपका स्टडी मटीरियल होगा, जैसे कि टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स जो भी पास हुए हैं उनका अब अलेवंथ क्लास का मटीरियल चाहिए, जितने भी अलेवंथ क्लास के पास हुए हैं उनको आप ट्वेल्थ क्लास का मटीरियल चाहिए। तो यहाँ पर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, मॉडल पेपर्स, बाकी प्रीवियस क्वेश्चन पेपर्स वगैरह मिलते रहेंगे, इसलिए सब्सक्राइब एंड नोटिफिकेशन ऑन जरूर करके रखना। अगर अभी तक मेरा व्हाट्सएप ग्रुप आप में से किसी स्टूडेंट ने ज्वाइन नहीं किया है, लिंक आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में मिलेगी, ज्वाइन जरूर करना। वहाँ पर आपको स्टडी मटेरियल की पीडीएफ फाइल्स वगैरह फ्री ऑफ कॉस्ट में मिलती रहती है, तो इसीलिए ज्वाइन जरूर करना। यहाँ पर आप नोटिफिकेशन देख सकते हो जो जेके बोस की तरफ से आई हुई है, चाहे आप जम्मू डिवीजन के स्टूडेंट्स हो या फिर कश्मीर डिवीजन के हो, तो दोनों के लिए यही नोटिफिकेशन रहने वाली है। सब्जेक्ट यहाँ पर आप देख सकते हो, जिन स्टूडेंट्स ने टेंथ क्लास एग्जाम प्राइवेट में पास किया उनको अब अलेवंथ क्लास का रेगुलर एग्जाम फॉर्म फिलअप करना होगा। जिन स्टूडेंट्स ने अलेवंथ क्लास प्राइवेट एग्जाम जो है पास किया है उनको अब ट्वेल्थ क्लास का रेगुलर एग्जाम फॉर्म फिलअप करना होगा। बट एग्जाम कब होगा? एग्जाम आपको यहाँ पर फिफ्टीन फेब से होगा। जिन स्टूडेंट्स ने यहाँ पर इससे पहले जो है ना वो फॉर्म फिलअप किया उन्हीं के साथ आपका भी एग्जाम होगा सेम। तो ये बात आपने याद रखना है, आपको यहाँ पर प्राइवेट वालों के साथ एग्जाम नहीं होगा, आपको यहाँ पर फिफ्टीन फेब से एग्जाम स्टार्ट होने वाला है, ये बात आपने याद रखना है। तो इसीलिए अच्छे तरीके से पढ़ना स्टार्ट कर दो। स्टूडेंट्स ने टेंथ क्लास का पास किया उनको अलेवंथ क्लास का एग्जाम फॉर्म फिलअप करना है। जिन स्टूडेंट्स ने अलेवंथ का एग्जाम पास किया उनको ट्वेल्थ का यहाँ पर जो है एग्जाम फॉर्म फिलअप करना है। बट जिन स्टूडेंट्स ने यहाँ पर प्रोविजनली एडमिशन लिया था तो एंड साथ में यहाँ पर फाइव कंपलसरी सब्जेक्ट्स को जो है वो पास किया है, वही स्टूडेंट्स ये एग्जाम फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम डायरेक्ट जो है वो यहाँ पर फ़ी वगैरह एंड डेट वगैरह देख लेते हैं कि जिन भी स्टूडेंट्स को फाइव सब्जेक्ट्स है उनको thirteen hundred sixty five rupees pay करना है एंड जिन स्टूडेंट्स को फाइव प्लस सब्जेक्ट्स है उनको सिक्सटीन हंड्रेड टेन रुपीज़ पे करना है। तो अगर हम यहाँ पर डेट की बात करेंगे, ट्वेंटी फाइव नवंबर से लेके थर्टी नवंबर तक आप अपना फॉर्म फिलअप करो। मैं यही यहाँ पर आपको कहूँगा, कल से ही यहाँ पर अपने इंस्टीट्यूट जाए तो वहाँ से जो है अपना फॉर्म फिलअप करें। थर्टी नवंबर से पहले पहले आप अपना फॉर्म जो है वो फिलअप कर सकते हो विदाउट लेट फी, जैसा कि यहाँ पर मेंशन है। तो अगर आ, साथ में आपको यहाँ पर जो है आपको रिन्यूअल रजिस्ट्रेशन भी करनी होगी, उसके जो यहाँ पर टोटल फी है वो है टू हंड्रेड ट्वेंटी रुपी पर कैंडिडेट। तो उसके लिए भी यहाँ पर सेम डेट यही रहने वाला है, ट्वेंटी फाइव नवंबर से लेके थर्टी नवंबर तक। तो जैसे आप अपने इंस्टीट्यूट जाओगे वहाँ पर आपको सब कुछ वही जो है सबमिट वगैरह करेंगे। तो इसीलिए यहाँ पर थर्टी नवंबर से पहले पहले आप अपना एग्जाम फॉर्म जो है वो फिल कर सकते हो। साथ में आपको रिन्यूअल रजिस्ट्रेशन भी वही करनी है। तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट था जिन भी स्टूडेंट्स ने पास आउट किया था। जैसा कि मैंने आपको बोला था आपके लिए न्यू नोटिफिकेशन आ जाएगी, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। कोई भी डाउट रहा कमेंट करके जरूर बताना। ये एक इंपॉर्टेंट वीडियो था, इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू सो मच।